तो यह दोस्तों यह ऊटर स्क्राइब है और दोस्तों यह बैनल कि रिकारेनर पर लिखा हुआ है उसको सब्लार बैनल करके सब कुछ दोस्तों वहां बीजा सकते हो नहीं तो दोस्तों फोर्स मोटर में आ सकते हो अब मैं आपको दोस्तों वैसे तो मैं आपको एड़ेस बगर और अच्छे से यहां पर दिखा देना चाहता हूं वहां पर लिखा हुआ है पूर्स मोटर लिमीटेर पूने रोड आकूरी पूने मैं बताता हूं दोस्तों अगर कई यह कभी दूस्तों आप और गर्ण साइड आपको एक जगह मिलेगा उसके अंदर चले जाना है तो मैं अगर आवर आँडर जाता और आपको बताने कुछिश करता वहां पर जाके दोस्तों वहां अंदर बठेए सब्सक्राइब लोग अपना रिजियू बगएरा देखें अब उनका कल या फरसो बोलाए जाएगा सब लोग भी बाहर निकल रहे हैं है जब भी आप यहां पर आऊगे एक बहुत सारा यह मैप का मिलेगा आपको लिखा और यह कहीं से उतरने के बाएए और आपको जय हिंद का वहां पर देख रहे हो वहां उसका लोगो दिख्या हुआ है तो आप वहां पर जा सकते हो और वहीं उसी जगह फोर्स मोटर भी है तोनों की आप किसी कमप़नी में जा सकते हो जहां भी आपको जाने कमान करें और इदर साने बाद इदर जाता है जयहिंद जाता है सब्सक्राइब अब धरले से बढ़ती चले देख रहे हो चाले लोग हैं सब्सक्राइब बगर हो रहा है तो दोस्तों यह हमारा जहिंद इनिस्ट्री है और यहां पर ही रेकमेंड चल लई है यह गेट है और गेट नमर थिरी है यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है यहां पर बोर्ड भी टांगा हुआ है देख सकते हो पूरा अच्छे सी लिखा हुआ है दोस्त इंजिन का मेनिफेक्ट्रिंग होती है कास्टिंग बगरे का काम होता है इसे कि आप यहां पर देख सकते ह प्रेश्ट डिप्लोमा इंजिनेर्स होना चाहिए जेहिंद कंपनी का नाम है और यहां पर लिखा हुआ है दोस्तों सारे डिपार्मेंट के बारे में मेकेनिकल पोडक्षन हो चाहिए और टोमबाय इलेक्टिकल इस सब आपका ब्रांच होना चाहिए वाकिन इंटेर्वु द पर देट भी दिया हुआ है मतलब मंडे टू सटर्डे सुबह आप दस बजे से चार्व जेस्ताम तक कभी भी आप आ सकते हो और यहां पर पूरा उसका यह गेट नमर थी है जैनी इस्टी है इधर से लोग इंटर करते हैं और बहुत साइट देख रहे हो उदर से आओगे तो वह आकुरी का बस इस्टैन है बस इस्टॉप है वहां से आप सीधे सी आ जाना यह लेट साइड होते विए आपको एक कंप्री दिख जाएगा और बहुत साइट लोग यहां पर अपना रिजुम बगर है साट लिस्ट कर रहे हैं मतलब जमा करने के लिए साट डोकमेंट्स का देख रहे हूं और यहां पर आपको सेली देखने को मिलेगा दोस्तों 15-16 जार देखने को मिलेगा सेली और दोस्तों आपको इंड्हैंट 14-14 जार आपके मतलब हात में आएगा तो आप सोच लो दोनों में से किस कंपनी में जौब करना है अब यहां पर जौयनिंग होने के बाद उन से सारा कुछ किलर कर लेना कि आप मतलब किस एरिया में रहते हो तो यहां जौनिंग के बाद आपको पता चल जाएगा कि किस एरिया में आप रहते हो तो यही था इंपरमेशन दोस्तों मेरे पास देख भाई ने मेसेज क्या था यहां पर बेकरेंश चल ला है तो मैंने सुझा मैं क्यों ना ग्याट पर चले जाओं और अच्छे से सारा कुछ इंफरमेशन लेलू और आप लोग को बता दू तो वीडियो कैसे लगता है कमेंट जरू कमेंट करने कुछिस क्या कीजिए